नमस्कार, Drishti IAS YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है निखिल और आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वेन आरेख पर। हमने इससे पहले जाना है कि वेन आरेख का बेसिक क्या है, किस तरह से हम क्वेश्चन पूछे जाते हैं और थोड़ा सा हमने बेसिक के बारे में जाना। आज कुछ नए क्वेश्चंस करेंगे, थोड़ा तेजी से भी करेंगे और समझेंगे क्वेश्चंस को, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अप्लाई कैसे करते हैं हम जो अभी तक हमने सीखा है। तो शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से, देख लेते हैं क्या प्रश्न। देखो, निर्देश दिया है पहले प्रश्न में, प्रश्न संख्या ए से डी, मतलब ए बी सी डी चार प्रश्न है, उनके लिए ये निर्देश है। निर्देश क्या है? नीचे कुछ वेन आरेख दिए गए हैं जो किसी भी समूह का दूसरे समूह से संबंध दर्शाते हैं, समूह का संबंध दर्शाते हैं। दिए गए प्रश्नों के आधार पर सही वेन आरेख को की पहचान करके सही उत्तर के विकल्प का चयन करें। अब सही उत्तर आपको चुनना है। अभी क्वेश्चन आपके पास में क्या है वो देख लेते हैं। ए से डी के लिए है, अभी ए बी सी डी कहीं हमें दिखा नहीं। ये सारे के सारे छह के छह क्या दिए गए हैं, वेन आरेख दिए गए हैं। अब जो आपका समूह दिया होगा ना, उनमें से ये किसी, उनमें से इनमें से कोई एक उनमें से किसी को फॉलो कर रहा होगा, वही आपको पहचानना है। देखते हैं पहले प्रश्न पर। पहला है पृष्ठ, प्रश्न पत्र और पुस्तक। अब इसके लिए अगर हमें वेन आरेख बनाना हो कि पृष्ठ, प्रश्न पत्र और पुस्तक, तो हम कैसे वेन आरेख बनाएंगे? देखो, जितनी भी पुस्तकें हैं, अगर मैं बाहर पुस्तकों को लिखूं, ये ये क्या हमारी पुस्तक है, जितनी भी हमारी पुस्तक हैं वो सारी की सारी किससे बनती हैं? पृष्ठों से बनती हैं। पृष्ठों से बनती हैं कि नहीं बनती हैं? जितनी भी सारी पुस्तकें हैं वो किससे बनती हैं हमारी? पृष्ठों से। तो पृष्ठों से बनी क्या पुस्तक? ये बाहर क्या लिखा मैंने, पृष्ठ। पृष्ठ मतलब पेपर, पेज। उससे क्या बन रही है आपकी? पुस्तक बन रही है। ये क्या बनी है आपकी? पुस्तक। सारी की सारी पुस्तकें किससे बनती हैं? पृष्ठों से बनती हैं। पृष्ठों को जोड़ जोड़ कर पुस्तकें बनती हैं, बनी। तो हम ऐसे लिख सकते हैं ना कि सारी की सारी पुस्तकें पृष्ठों से बनी है। अब पृष्ठों से सिर्फ पुस्तकें ही नहीं बनती, और भी बहुत सारी चीज बनती है, इसलिए बाहर वाला पार्ट खाली है। बाहर वाला पार्ट इसीलिए तो खाली है ना कि जो पुस्तकें हैं सिर्फ पुस्तकें ही नहीं बनती पृष्ठों से, और भी बहुत सारी चीज बनती है, पेपर्स बनते हैं, और भी बहुत सारी चीजें बनती हैं पृष्ठों से। लेकिन पुस्तकें जितनी होंगी वो सारे के सारी पृष्ठों से मिलकर बनी होंगी। तो ये हो गया, हमने बनाया। और क्या है? प्रश्न पत्र। जो प्रश्न पत्र होगा आपका, वो भी किससे बनेगा? पृष्ठों से बनेगा कि नहीं बनेगा? ये क्या है आपका? प्रश्न पत्र है। ये भी किससे मिलकर बना होगा? पृष्ठों से मिलकर बना होगा। लेकिन प्रश्न पत्र, क्वेश्चन पेपर अलग चीज है, बुक अलग है, दोनों के दोनों अलग अलग आइडेंटिटी है, अलग अलग चीजें हैं। तो हमने दोनों को तो सेपरेट रखा, लेकिन दोनों की दोनों चीजें किससे बनी हैं? पृष्ठ से। अब आपका Venn Diagram ये बन गया। अब ये जिस भी ऑप्शन को सेटिस्फाई कर रहा होगा वो आपका आंसर। देखते हैं ये वाला जो Venn Diagram है वो कहां पर है, कहां पर है देखते हैं। ये वाला Venn Diagram कहां पर है? ऑप्शन चार में जो चार था, और चार का आंसर कहां पर दिया है? चार दिया है आपका ऑप्शन ए में। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। थोड़ा ट्रिकी है, क्यों है? क्योंकि ए पर दे रखा है फोर्थ, तो यहां पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। सिर्फ समझना है कि कैसे हमने सॉल्व किया है, कैसे अप्लाई करते हैं और बनाते कैसे हैं हम Venn Diagram को, ये समझना है। अब सूर्य चंद्रमा पृथ्वी सेकंड आ गया बी। सूर्य चंद्रमा पृथ्वी, एक मैंने बनाया सूर्य के लिए, एक सर्कल बनाया मैंने चंद्रमा के लिए, और एक सर्कल बनाया पृथ्वी के लिए। साइज पर मत जाइए, ठीक है। सूर्य चंद्रमा पृथ्वी अलग अलग क्यों बनाया है? देखो सूर्य एक तारा है, चंद्रमा उपग्रह है पृथ्वी का, पृथ्वी ग्रह है, तीनों अलग अलग है, अलग अलग हैं, इंटर रिलेट इंटर रिलेटेड ऐसे नहीं है। ऐसा नहीं है कि चंद्रमा पृथ्वी के अंदर चंद्रमा है, या फिर ऐसा नहीं है सूर्य के अंदर पृथ्वी है। तो इसलिए हम तीनों को अलग अलग रखेंगे, तीनों सेपरेट रहेंगे। ये तारा है, ये आपका उपग्रह है और ये ग्रह है। तो इसको जो सेटिस्फाई कर रहा होगा, मतलब तीन सर्किल जहां पर अलग अलग सेपरेट बने होंगे, वो बी का आंसर होगा। देखते हैं किसमें है। तीन सर्कल अलग अलग देखो यहाँ पर बने हुए हैं। एक किसको प्रदर्शित कर दे? सूर्य को, एक चंद्रमा को, चंद्रमा को और एक पृथ्वी को अगर प्रदर्शित कर दे तो ये क्या है? तीनों के तीनों अलग अलग हो जाएंगे। तो आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? जिसमें एक लिखा होगा। तो एक किसमें लिखा है देखते हैं, एक लिखा है ऑप्शन ए में, आपका आंसर भी क्या सही है? ऑप्शन ए। नेक्स्ट, वास्तविक संख्याएं, अभाज्य संख्याएं, भाज्य संख्याएं। अभाज्य भाज्य संख्याएं आप जानते होंगे, पहले आपने क्लास में पढ़ा भी है। अभाज्य संख्याएं वे संख्याएं जो अपने और एक के अलावा किसी और संख्या से विभाजित नहीं होती हैं, मतलब केवल दो ही गुणनखंड होते हैं, तो वो क्या होती हैं आपकी? अभाज्य संख्याएं या फिर प्राइम नंबर होते हैं। भाज्य संख्याएं जिनके दो से अधिक गुणनखंड होते हैं। तो हम कैसे बनाएंगे? वास्तविक संख्याओं के लिए ये बनाया मैंने, वास्तविक संख्या, इसके अंदर ही वास्तविक जो चाहे प्राइम नंबर हो चाहे आपका भाज्य संख्याएं हो, कंपोजिट नंबर हो, दोनों के दोनों हैं तो वास्तविक संख्या ही ना। वास्तविक और इमेजिनरी दो प्रकार के नंबर होते हैं, मैंने बताया था आपको।
मैथमेटिक्स की क्लास में। तो ये क्या है आपका? प्राइम नंबर को प्रदर्शित कर रहा है। ये किसको प्रदर्शित कर रहा है? अभाज्य संख्या को, अभाज्य संख्या या फिर प्राइम नंबर। और जो दूसरा सर्किल अगर मैं इसके अंदर ही बना दूं तो ये किसे प्रदर्शित करे? भाज्य संख्याओं को या फिर कंपोजिट जो नंबर है उनको प्रदर्शित करेगा। तो ये आपका डायग्राम बन गया। ये कौन से में है ये भी देख लेते हैं, ये कौन से वाले पार्ट में है। इस तरह का डायग्राम किसमें है? ऑप्शन फोर में है कि ये बाहर वाला आपका क्या हो गया, बाहर वाला आपका हो गया नंबर्स जो आपके रियल नंबर हैं, रियल नंबर, एक हो गया आपका कंपोजिट नंबर, कंपोजिट, और एक हो गया आपका प्राइम नंबर। ये वाला आपका बन गया, इसको फॉलो कर लिया। नेक्स्ट पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्या है देखते हैं, फोर्थ, समुद्र, मछली और घास। समुद्र, मछली और घास को, अब मछली क्या है? समुद्र में रहती हैं, बिल्कुल सही बात है, समुद्र में रहती है मछली। क्या केवल समुद्र में रहती है? जी नहीं, ऐसा क्या है कि नदी में भी रहती हैं, तालाब में भी रहती हैं, केवल समुद्र में थोड़ी ना रहती हैं। ठीक है, तो हम इसके लिए क्या बनाएंगे, फोर्थ वाले के लिए, इसके लिए Venn Diagram बनाऊं तो अगर मैं इसको समुद्र कहूं, समुद्र, और ये क्या है हमारी मछली है, ऐसा हो जाएगा ना, ऐसा डायग्राम दिखेगा ना। समुद्र के अंदर मछलियां तो हैं, पर ऐसा जरूरी नहीं है कि सारी की सारी मछलियां समुद्र में ही हैं, समुद्र के बाहर भी हैं, नदियों में भी हैं, तालाबों में भी हैं। ठीक है, तो ये क्या हो गया, समुद्र और मछली का रिलेशन। और क्या कहा है उसने कि घास, घास देखो समुद्र में भी होती है घास और समुद्र के बाहर भी होती है। तो घास के लिए मैंने क्या बनाया, ये बना दिया। ये क्या प्रदर्शित कर रहा है, घास। ये क्या प्रदर्शित कर रहा है, समुद्र। अब देखो ये बीच वाला क्या है, समुद्र है, इसमें घास भी है, इसमें मछलियां भी हैं, लेकिन घास और मछलियां अलग अलग भी हैं। मछली अलग है, घास अलग है, और समुद्र के अंदर दोनों ही चीजें हैं। इस तरह का जो डायग्राम होगा वो प्रदर्शित करेगा किसे, ऑप्शन डी को, यानी क्वेश्चन नंबर डी को, समुद्र, मछली और घास को। इस तरह से आपको Venn Diagram बनाने होते हैं अगर आइडेंटिफाई आपको करने को आए कि कौन सा डायग्राम है, या फिर इनके बेस पर आपको दिया हो स्टेटमेंट कि कौन सा स्टेटमेंट इस डायग्राम को फॉलो करेगा, तो तब भी आप बता पाएंगे। मूव करते हैं अगले प्रश्न पर, देखते हैं। क्वेश्चन है, पंद्रह लोगों के समूह में दस लोग कोल्ड ड्रिंक पीना पसंद करते हैं तथा चार लोग कोल्ड ड्रिंक तथा जूस दोनों पीना पसंद करते हैं, जबकि कुछ लोग कुछ भी पीना पसंद नहीं करते। तो बताइए केवल जूस पीने वाले व्यक्तियों की संख्या कितनी है। करना क्या है, Venn Diagram बनाना है ना, सिंपल सिंपल से नंबर दिए हुए हैं, Venn Diagram बनाते हैं। पंद्रह लोगों का समूह है, टोटल तो पंद्रह लोग हैं, दस लोग कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं। इनमें से अगर मैं कोल्ड ड्रिंक पीने वालों की बात करूं तो ये कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक।
ठीक है, ये कितने हैं? पंद्रह। ये कितने हैं? दस हैं। ये दस हैं। दस लोग ऐसे हैं जो कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं तथा चार लोग कोल्ड ड्रिंक तथा जूस दोनों पीते हैं। चार ऐसे हैं जो कोल्ड ड्रिंक भी पीते हैं। ये अगर जूस को प्रदर्शित करे तो ये जो बीच वाला पार्ट है जो इंटरसेक्ट कर रहा है आपस में, ये वाला जो पार्ट है ये किसे प्रदर्शित करेगा? Cold drink plus juice. Cold drink के लिए सी लिख दिया, जूस के लिए जी जे लिख दिया, इसको प्रदर्शित करेगा। और ऐसे कितने लोग हैं? चार लोग हैं। तो बीच में क्या लिख दूंगा मैं? चार। मैंने क्या लिखा यहाँ पर कि चार लोग ऐसे हैं जो कोल्ड ड्रिंक भी पी रहे हैं आपका और जूस भी पी रहे हैं, दोनों पसंद करते हैं। जबकि कुछ लोग कुछ भी पीना पसंद नहीं करते। इन पंद्रह में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ना तो कोल्ड ड्रिंक पीते हैं ना जूस पीते हैं, दोनों पीने का तो मतलब ही नहीं है। पंद्रह है टोटल। टोटल जो है वो कितने हैं? पंद्रह। अब देखो अगर मैंने चार यहां पर लिखा है और दस यहां पर है तो यहां पर कितना लिखना चाहिए? छह। समझा है हमने पहली क्लास में, छह क्यों लिखा? क्योंकि दस तो पूरे कोल्ड ड्रिंक पीने वाले हैं। अब इन चार को माइनस करना पड़ेगा क्योंकि इन दस में ये चार भी समाहित हैं कि नहीं है। क्यों है? क्योंकि ये चार ऐसे हैं जो जूस भी पीते हैं और कोल्ड ड्रिंक भी पीते हैं, और कोल्ड ड्रिंक पीने वाले तो टोटल दस हैं। तो छह और चार दस, कोल्ड ड्रिंक पीने वाले कितने हो गए हमारे? दस। बाकी कितने बचते हैं हमारे पास? पंद्रह माइनस दस यानी कि पांच लोग और बचे। पांच का हमें हमारे पास अभी कोई हिसाब नहीं है। अब क्या कहा क्या है उसने? कुछ लोग कुछ भी पीना पसंद नहीं करते। कुछ लोग मतलब अभी तो पांच ही बचे हैं ना, इनमें से कुछ ऐसे हैं जो कुछ भी पीना पसंद नहीं करते, लेकिन आपको कैसे पता कितने हैं? अगर मैं ये मान भी लूं कि इनमें से एक ऐसा है जो कुछ पीना पसंद नहीं करता तो यहां पर नंबर कुछ और आएगा। अगर मैं ये मान लूं कि दो ऐसे हैं जो कुछ नहीं पीते, हो सकता है तीन ऐसे हों, हो सकता है चार ऐसे हों, हो सकता है पांच भी ऐसे हों जो कुछ भी पीना पसंद नहीं करते। तो आपके पास डाटा क्या है? अपर्याप्त है, आंकड़े अपर्याप्त है ये बताने के लिए कि केवल जूस कितने पी रहे हैं। ठीक है, क्यों नहीं बता पाएंगे? क्योंकि इन पांच का तो कोई हिसाब दे ही नहीं रखा ना कि जो पांच लोग बचे हैं छह और चार दस के अलावा, इन पांच का कोई हिसाब ही नहीं है। बस ये बता दिया है कि इनमें से कुछ कुछ भी नहीं पीते, इन पांच में से कुछ लोग ऐसे हैं जो कुछ भी नहीं पीते। अब ये कैसे पता आपको कि एक लोग कुछ भी नहीं पीता, दो कुछ भी नहीं पीते? क्योंकि इसके संबंधित तो कोई डाटा दिया नहीं है। आपको बताना क्या था कि केवल जूस, केवल जूस कब बता पाते? जब ये बताया होता कि एक व्यक्ति ऐसा है जो कुछ नहीं पीता, तब आप बता देते। एक को माइनस करते, जो बचे हुए चार हैं वो यहां पर लिख देते। अगर ये लिखा होता कि दो व्यक्ति कुछ नहीं पीते तो आप दो माइनस कर देते, बाकी तीन को यहां पर लिख देते, तब भी बता देते कि केवल तीन व्यक्ति ऐसे हैं जो केवल जूस पीते हैं। लेकिन चूंकि आंकड़ा नहीं दिया गया है तो आप बता भी नहीं सकते, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ज्ञात नहीं किया जा सकता, ऑप्शन डी।
या फिर अगर ये लिखा हुआ था आंकड़े अपर्याप्त हैं तो वो भी आपका आंसर सही हो जाता कि ज्ञात नहीं किया जा सकता या फिर आंकड़े अपर्याप्त हैं। समझ में आया होगा। मूव करते हैं अगले प्रश्न पर। नीचे दिए गए आरेख का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और ज्ञात करें कि वह भारतीय महिला जो शिक्षित नहीं है कौन सी है। एनालाइज करना है, बस देखना है, इसको ऑब्जर्व करना है और आंसर बता देना है। आंसर में क्या बताना है? भारतीय और महिला जो शिक्षित नहीं है, तो पहले तो भारतीय देखो, भारतीय कौन है? जो इस वाले सर्किल में आ रही है वो सारे के सारे भारतीय हैं। जो भी इस सर्किल में है वो भारतीय हैं, यानी ए बी डी और ई ये क्या है? भारतीय हैं। महिला भी भारतीय तो हमने काउंट कर लिया, यहां तक हमने काउंट कर लिया। महिला, अब महिला देखो जो इस वाले सर्किल में है, इस सर्किल में वो सारी की सारी क्या हैं? महिलाएं हैं, महिलाएं हैं। और जो इसमें थे वो भारतीय थे। इन दोनों में क्या कॉमन है? एक तो भारतीय वाले में और एक इसमें क्या कॉमन है? ये वाला पार्ट कॉमन है कि नहीं है? ये वाला पार्ट कॉमन है, मतलब क्या कॉमन है? बी और डी। तो मैं कह सकता हूं बी और डी यहां तक की कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं। भारतीय महिला, भारतीय ये और महिलाएं ये, भारतीय महिला कौन सी होगी? बी हो गई और डी हो गई, तो भारतीय महिला बी और डी है। आगे क्या है? जो शिक्षित नहीं है, इस वाले सर्कल में जो भी आ रही हैं वो सारे के सारे क्या हैं? शिक्षित हैं। पर आपको तो शिक्षित चाहिए नहीं, यानी किसकी बात कर रहा है? बी की। तो आपका आंसर हो जाएगा बी। ऑप्शन बी किसमें है? ऑप्शन ए में। तो आपका ये आंसर सही हो जाएगा, ऑप्शन ए सही आंसर है। ऑप्शन ए सही है, लेकिन आंसर में क्या आएगा? बी। तो बी लिखा है यहां पर, ये आपका सही जवाब है। ठीक है, समझ रहे होंगे। भारतीय महिला, तो भारतीय महिला कौन सी है? ये सारे के सारे इधर इस वाले सर्कल में भारतीय और महिला ये वाले सर्कल में। ठीक है, शिक्षित नहीं है, इस वाले सर्कल की तो काउंटिंग ही नहीं करनी है आपको, जो ये तो सारे शिक्षित हैं। बचे क्या? बी। बी आपका आंसर ऑप्शन ए सही आंसर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। सौ विद्यार्थी एक कक्षा में बीस विद्यार्थी अंग्रेजी में, सौ विद्यार्थियों की कक्षा में बीस विद्यार्थी अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, दस इतिहास में और दस केवल हिंदी में अनुत्तीर्ण हुए। यदि इतिहास में अनुत्तीर्ण प्रत्येक विद्यार्थी अंग्रेजी में भी अनुत्तीर्ण था तो कितने विद्यार्थी उत्तीर्ण थे? आपको बताना है पास कितने स्टूडेंट्स थे। टोटल स्टूडेंट दे रखा है, जो टोटल थे, कुल स्टूडेंट थे वो कितने थे? हंड्रेड थे साहब। इनमें से बीस विद्यार्थी जो है इंग्लिश में फेल हो गए। इंग्लिश में जो फेल हुए हैं इनमें से, इन सौ में से इंग्लिश में फेल कितने हुए? बीस।
ठीक है, इंग्लिश में बीस फेल हो गए। फेल की बात कर रहे हैं, दस इतिहास में और दस केवल हिंदी में, दस केवल हिंदी में। दस किसमें फेल हुए? किसी और में नहीं, हिंदी में ही फेल हुए। कितने? दस। एच हिंदी के लिए क्या लिखा है मैंने? एच लिखा है। हिंदी में कितने फेल हुए? केवल दस। अब देखो और क्या दिया है उसने, दस इतिहास में फेल हुए हैं, तो हिस्ट्री में फेल हिंदी, ये मैं लिख देता हूं हिंदी, और हिस्ट्री में यानी इतिहास में कितने फेल हुए हैं? दस। लेकिन इतिहास के लिए एक और कंडीशन दे रखी है, यदि इतिहास में अनुत्तीर्ण प्रत्येक विद्यार्थी अंग्रेजी में भी फेल था, अनुत्तीर्ण था, जो हिस्ट्री में फेल कितने हैं? दस हैं, और ये दस के दस इंग्लिश में भी फेल हैं। जो दस हिस्ट्री में फेल हैं वो इंग्लिश में भी फेल हैं। तो मैं दस को कहां पर लिखूंगा? यहां पर लिखूंगा। और ये किसे प्रदर्शित कर रहे होंगे? इतिहास को प्रदर्शित कर रहे होंगे या हिस्ट्री को प्रदर्शित करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि इतिहास में फेल दस और ये दस के दस इंग्लिश के अंदर हैं, ये इंग्लिश में भी फेल हैं, और इंग्लिश में टोटल फेल कितने हैं? बीस। टोटल बीस फेल हैं, दस ये फेल हैं, तो केवल इंग्लिश में फेल कितने हुए? दस। दस हुए कि नहीं हुए? जो केवल इंग्लिश में फेल हैं, जो केवल इंग्लिश में फेल हैं वो दस, हिस्ट्री में फेल दस, ये तो हिस्ट्री के साथ साथ इंग्लिश में भी फेल है, और हिंदी में तो केवल कितने हैं आपके? दस हैं। अब बताना क्या है आपको कि कितने विद्यार्थी उत्तीर्ण थे, पास कितने हुए। टोटल सौ थे, देखो इसमें से फेल वाले माइनस कर दो, सौ में से फेल कितने हैं? एक तो दस हिंदी के फेल, जो केवल हिंदी में फेल है, और क्या माइनस करेंगे? केवल इंग्लिश में फेल, केवल इंग्लिश में फेल कितने हैं? दस। और हिंदी और हिस्ट्री और इंग्लिश दोनों में फेल, हिस्ट्री और इंग्लिश में दोनों में फेल कितने हैं? दस। हिस्ट्री और इंग्लिश दोनों में दस फेल हैं, केवल इंग्लिश में दस हैं, केवल हिंदी में कितने हैं आपके? दस। तो सौ में से दस माइनस दस माइनस दस किया तो आपका आंसर कितना हो जाएगा? सौ माइनस तीस, यानी कि सत्तर आपका आंसर हो जाएगा कि सत्तर लोग ऑप्शन सी ऐसे हैं जो कि पास हैं, उत्तीर्ण हैं सौ में से। समझ में आया? अगले प्रश्न पर चलते हैं, देखते हैं। कुछ व्यक्तियों के एक समूह में दस व्यक्ति फिल्म देखना पसंद करते हैं, अठारह व्यक्ति संगीत सुनना पसंद करते हैं, छह व्यक्ति फिल्म देखना तथा संगीत सुनना दोनों पसंद करते हैं। तो उन व्यक्तियों की संख्या बताइए जो या तो फिल्म देखना पसंद करते हैं या संगीत सुनना या दोनों। अब फिर से Venn Diagram बनाने बनाना है हमें और आंसर दे देना है। Venn Diagram बनाने की कोशिश करिएगा आप भी साथ साथ मेरे। कुछ व्यक्तियों के एक समूह में दस व्यक्ति फिल्म देखना पसंद करते हैं।
फिल्म देखने वाले कितने हैं? दस हैं, मैंने लिख दिया बाहर, अंदर अभी इसलिए नहीं लिखा क्योंकि आपको पता नहीं ना कि केवल फिल्म देखने वाले हैं दस। अट्ठारह व्यक्ति संगीत सुनना पसंद करते हैं, तो अट्ठारह व्यक्ति ऐसे हैं जो म्यूजिक लवर हैं, म्यूजिक सुनना पसंद करते हैं। तो कौन है, कितने हैं ऐसे? अट्ठारह हैं, ठीक है। छह व्यक्ति फिल्म देखना तथा संगीत सुनना दोनों पसंद करते हैं। छह व्यक्ति कौन है जो कि फिल्म देखना भी पसंद है और म्यूजिक सुनना भी, दोनों का जो कॉमन पार्ट है, जो दोनों में आते हैं, छह व्यक्ति ऐसे हैं। तो उन व्यक्तियों की संख्या बताइए, बताएंगे अभी बाद में, पहले अपना Venn Diagram पूरा कर लेते हैं। छह व्यक्ति इन दस में समाहित है, क्योंकि छह व्यक्ति ऐसे हैं जो फिल्म भी देख रहे हैं और म्यूजिक भी सुन रहे हैं। अब छह इन दस में समाहित है तो दस में से छह घटा के यहां पर क्या लिखूंगा मैं? चार। छह और चार दस, यानी जो आपके फिल्म देखने वाले थे वो दस के दस पूरे हो गए कि दस व्यक्ति ऐसे हैं जो फिल्म देखना पसंद करते हैं। म्यूजिक की बात करें, छह यहां पर है जो कॉमन है, अट्ठारह में भी समाहित है ना ये छह, तो अट्ठारह में से छह घटाया तो बचा क्या आपका बारह। आपका डायग्राम कितना रह गया? सिर्फ इतना डायग्राम रह गया है कि चार छह बारह। ये जो प्रदर्शित कर रहा है, ये अंदर वाला किसे प्रदर्शित कर रहा है? जो फिल्म देखना पसंद करते हैं। ये वाला जो सर्कल है वो पसंद करता है जो म्यूजिक लवर है, म्यूजिक सुनना पसंद है। अब ये आपका डायग्राम बन गया है। उन व्यक्तियों की संख्या बताइए जो या तो फिल्म देखना पसंद करते हैं, फिल्म देखना कितने पसंद करते हैं? चार। कितना पसंद करते हैं? चार। या संगीत सुनना पसंद करते हैं, संगीत सुनना कितना पसंद, कितने पसंद करते हैं? बारह प्लस बारह। या दोनों पसंद करते हैं, या फिर दोनों, दोनों कितना पसंद करते हैं? प्लस छह। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? बारह और चार सोलह, सोलह और छह बाईस आपका आंसर हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? बाईस, यानी ऑप्शन ए। कई बार कंफ्यूजन हो जाता है या वाले क्वेश्चन में और वाले क्वेश्चन में, जब यहाँ पर या और और आता है और ये जब परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन आ जाता है तो फिर तो और भी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो समझ लेते हैं इसको थोड़ा सा। या तो फिल्म देखना पसंद करते हैं, वो भी आपकी गिनती में होने चाहिए जो फिल्म देख रहे हैं, तो आपने लिख दिया ना, फिल्म तो चार लोग देख रहे हैं, केवल फिल्म तो चार ही लोग देख रहे हैं ना जो फिल्म देखना पसंद कर रहे हैं। या संगीत सुनना पसंद करते हैं, जो संगीत सुन रहे हैं वो भी तो आपका आंसर है ना, तो संगीत कितने सुन रहे हैं? बारह, वो भी हमने गिनती में काउंट कर लिए। या फिर दोनों हो, जो दोनों काम कर रहे हैं, जो संगीत भी सुन रहे हैं और फिल्म भी देख रहे हैं, वो भी तो आपका आंसर होना चाहिए, तो वो कितने हैं? छह। तो बारह और छह अट्ठारह और चार बाईस, बाईस आपका आंसर यानी ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। इस तरह से आपको सॉल्व करना है। बाकी हम करेंगे कुछ और क्वेश्चन अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।